ओम नमश्यवाई मित्रों कैसे हैं आप सभी आश्या करती हो आप लिग बिल्कुल सही सवस्त्रोंगे तो आज आपके लिए बहुत ही खास कुंडली का उपाई लिए क्या है हूँ जैसे कि आपको पता ही है कि सेकंड भाव में अगर राहू होता है तो किसी भी कुंडली पे क्या परभाव डालता है आज आपको यही बताने वाली हूँ और इसके क्या उपाई आपको करने होंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी दूसरे घर का अगर राहू होता है तो जातक को बहुत ज़्यादा विप्रीत में डाल देता है धन परिवार की कमी होती है वेक्ती में राहू का परभाव 11 गुना अच्छा होता है ग्रस्त जीवन ब्रस्पती के अनुसारी ही चलता है अगर आपका ग्रस्त जीवन है तो ब्रस्पती देव की अगर कुंडली में अच्छे होते हैं तो ही उसी के साब से चलता है जातक का पालन पोशन धन स्थान से प्राप्त धन द्वारा होता है जब तक कि यह दान पुन्य करे उसकी आज जीवी का मेवरिधी नहीं होती अगर आप दान पुन्य नहीं करेंगे तो आपकी जीवी का मेवरिधी नहीं होगी तो इसलिए कुछ ना कुछ थोड़ा वो दान पुनिय करते रहे जिसकी वज़े से आपके दूसरे भाव का जो राहू बैठा है वो आपको दूस्ट परभाव ना दे यदि वर्ष फल में शनी पहले घर में आए तो ब्रसपती नेक होता है तो सब कुछ सामानिय रूप से चलता है प्रन्तु यही शनी मंदा हो तो सभी कारिय उल्टा हो जाता है अगर आपकी कुणली में शनी पहले घर में है और ब्रसपती इसकी वज़े से नेक होता है ब्रसपती आपको धन भी देगा वैपार भी देगा आपका बिजनस भी चलाएगा और आपको सुख सुद्धा की चीजे भी अर्पित करेगा अगर यह सारी चीजे ब्रसपती ही सारा कुष अच्छा चलाते है उसी की वज़े से आपका सब कुष मान सबमान बना रहता है आपकी जीव का अच्छी चलतिया आर्थिक समस्थро से जो गुजर रहे होते हैं वो चीजे ठीक रहती है धन प्राप्त कर सकते हैं वैपार सही चलेगा नोकरी सही चलेगी विभ कारियों में अर्चन आने लगती हैं, आपके कारिये बिगड़ जाते हैं, आपका वैपार अच्छा नहीं चलता, आपकी वैवाइक जिंदिगी में पती-पतिनी में अच्छा सा नहीं बनता, आपके बच्चे कहना नहीं मानते हैं, या आप क्रोधित रहते हैं, आपको समझन सही रहता है वो भी जब पहले घर में शनी होता है अगर आपका राहू भी आपको परिशान कर रहा है अगर आपके साथ भी ऐसा कुंड़ी के हिसाब से चल रहा है तो आपको राहू का क्या उपाई करना चाहिए चांदी या सोनी की गोली हमेशा जेब में ज़रू रखें पर्स में या जेब में ज़रू रखें ऐसा करने से आपके पास कभी भी धन की कमी नहीं होगी अगर आप ऐसा नहीं करते तो आपको हमेशा आर्थिक समस्य से गुजरना होगा हमेशा आपकी जेब खाली ही रह सकती है जैसा पैसा आता है वैसे ही पैसा निकल जाता है हाती के पाउं की मिट्टी कुएं में गिराएं हाती जहां से भी गुजर जाए दूसरा उपाई हाती जहां से भी गुजरें महां से थोड़ी सी एक चुटकी मिट्टी ले ले और कहीं आपको कुवा दिख जाए तो उसमें छोड़ दे ऐसा उपाय करने से आपका राहु शांत रहेगा और आपको दुस्ट परभाब जो भी देगा उसका आपके उपर जादा फरक नहीं पड़ेगा सुस्राल से बिजली का कोई भी समान ना लेके आए अगर आपकी शादी हो रखिये और आपका राहु परिशान कर रहे तो सुस्राल से कभी भी बिजली का समान ना लेके आना अपने घर माता से समब्ध ठीक होते ही सब कुछ ठीक हो जाएगा अगर अपनी माँ से बना के रखें इसकी वज़े से आपकी माता से सम्मध अगर अच्छे हैं तो आपका रहो भी जो दुस्ट परभाव दे रहा होगा आपके कुंड़े के साब से वो बिल्कुल ठीक रहेगा और जो भी आर्थिक समस्या से गुजर रहे होंगे आपका बिज अच्छन आती है वो कारिये एकदम बन जाएंगे वो पिगड़ेंगे नहीं तो इसलिए अपनी माता से ऐसे जातक जरूर बना के रखें उनका सुबह उड़ते ही आशिरवाद जरूर ले बड़े बोडों का आशिरवाद लेना जरूरी होता है क्योंकि कोई ना कोई जो भ भाव देता है ऐसी कुंडली पे क्या जातक को दिक्कत होती है और क्या वो महाँ उपाइक कर सकते हैं तो मैंने आपको समझाया आप पूरी वीडियो को देखा करें और अगर वीडियो अच्छी लगते है तो जादे जादे लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब क करें और अगर कुंडली और हस्ती रिखा के लिए संपर्क करना चाते हैं तो स्क्रीन पे नमबर दिवे पे वाटसप कर सकते हैं मैसेस कर सकते हैं आगे फिर मिलती हूँ तब तक के लिए शेश्वाई और अगर आपकी कुंडली का सेकेट भाव का है राहू और बहुत किसी की भी कुंडली में सेकेंड भाव में राहू बैठा है और परिशान कर रहा है तो ऐसे में गोमे धारन करें गोमे धारन कितनी करेट का होगा कुंडली को सर्च करके ही बताये जाएगा क्योंकि ऐसे मैं आइडिये से नहीं बता सकते हैं आपे क्योंकि सभी कुछ ना करके ही stone कोई बताये जाता है और stone कोई भी चाहिए हो तो हमारी website पे आप आके ले सकते हैं और lab test क्या हुआ stone ही मिलता है और आप instagram की id से भी ले सकते हैं पैसेस कर सकते हैं तब तक के लिए शिवाई नमस्तु विया हर हर महादेव झाल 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 झाल